बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने कुकिंग चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपकी खिदमत में मटर पुलाव की रेसिपी लेकर हाजिर हुए हैं। मगर उससे पहले आपने क्या करना है, हमेशा की तरह मेरी वीडियोस को लाइक करना है, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना है, और जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज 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 हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। तो चलिए देखते हैं कि आज की रेसिपी में हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स रिक्वायर होंगे। इसके लिए आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने एक ग्लास जो है वो पुराने चावल लेकर साफ करके इसको भिगो दिया है। दस मिनट हो चुके हैं चावलों को भीगे हुए। इसके साथ हमने आधी कटोरी जो है वो मटर लिए हैं, एक अदद प्याज, दो लहसुन के जव्वे, वन फोर टेबल स्पून हमने हल्दी ली है, वन फोर टेबल स्पून हमने सुर्ख मिर्च ली है, एक चम्मच हमने नमक लिया है, आपने हस्बे जरूरत इस्तेमाल करना है। इसके साथ मैंने हरी मिर्चों की पेस्ट ली है। ये जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये मेरे पास हरी मिर्चें हैं, इसको मैंने लेकर पीस लिया है ग्राइंडर में और ये पेस्ट है। आज के जो चावलों की खास बात है वो ये है कि इसको हम हरी मिर्चों की पेस्ट में पकाएंगे और हरा धनिया गार्निश के लिए। तो चलिए आज की हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये देखें व्यूअर्स, मैंने एक कढ़ाई ले ली और कढ़ाई के अंदर मैंने थोड़ा सा वन वन फोर्थ जो है वो कप का मैंने ऑयल लिया है। अब इस ऑयल में हमने कटी हुई प्याज डालनी है। मैंने आपको पहले भी कहा है कि मेरे पास हरी प्याज अवेलेबल नहीं है, आपने हरी प्याज इस्तेमाल करनी है। अब हम इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये हल्के सुनहरी रंग के प्याज ना हो जाएं। ये देखें व्यूअर्स, हमारा जो प्याज है वो अच्छे से लाइट गोल्डन हो चुका है। अब हम इसके अंदर अब हम इसमें लहसुन डालेंगे। लहसुन को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, आप चाहें तो इसकी पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। इसको हमने बस एक मिनट जो है वो फ्राई करना है ताकि जो लहसुन की स्मेल है वो खत्म हो जाए अच्छे से। अब साथ ही मैं इसके अंदर सुर्ख मिर्च शामिल करूंगी, हल्दी, सब्ज मिर्चों की पेस्ट एक टेबलस्पून, थोड़ा सा इसको, और साथ में हम इसमें नमक शामिल करेंगे। अब इन सारी चीजों को मैं अच्छे से भून लूंगी। ये देखें व्यूअर्स, मसाले ने जो घी है वो छोड़ दी है। हमारा जो मसाला है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। अब मैं इसके अंदर ये मटर शामिल करूंगी और इसे भी हम एक मिनट के लिए भूनेंगे।
ये देखें व्यूअर्स, मटर जो है वो अच्छे से मैंने भून ली है। अब इसके बाद मैं इसके अंदर ये पानी शामिल करूंगी। पानी हमेशा आपने अपने चावलों के मुताबिक शामिल करना है। जितने आपके चावल होंगे और जिस क्वालिटी के आपके चावल होंगे उसमें पानी उसी हिसाब से आप जो हैं वो डालेंगी। एक गिलास चावल थे तो मैं डेढ़ गिलास पानी डाल रही हूँ और अब मैं इसको ढांप कर रख दूंगी। अब हम इसको तब तक पकाएंगे जब तक मटर हमारे गल ना जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें व्यूअर्स, पानी जो है वो अच्छे से पक चुका है और मटर भी हमारे गल चुके हैं। एक मटर आप लेकर यूं चेक कर लीजिएगा। ये देखें, ये अच्छे से गल चुका है मटर। अब हम इसके अंदर चावल डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस पॉइंट पे आके आप इसका जो नमक है वो एक दफ़ा दोबारा से चख लीजिएगा। अगर आपको कभी ज़रूरत हो तो मैं आपको टिप बता देती हूँ, इस पॉइंट पर आकर आप इसमें नमक शामिल कर सकते हैं, अदरवाइज इसके बाद ये नहीं डलेगा जब पानी खुश्क हो जाएगा। तो नमक चावलों का पूरा है। अब मैं इसको ढांप कर रख दूंगी पकने के लिए। इसको अब हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी खुश्क ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें व्यूअर्स, चावलों का जो पानी है वो अच्छे से खुश्क हो चुका है। ये आप देख सकते हैं, ये आप स्क्रीन पर चेक कर सकते हैं कि कितना खूबसूरत इसको ग्रीन ग्रीन और वाइट सा जो एक वो कलर आया हुआ है। अब हम इसको दम पर लगाएंगे। इसको हमने दो से तीन मिनट के लिए दम पर लगाना है। और अब मैं इसके ऊपर ये हरा धनिया जो है वो डाल दूंगी। थोड़ा सा हम बचा लेंगे, बाकी का हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। ये देखें व्यूअर्स, कितना खूबसूरत और यमी लग रहा है अभी से। अब मैं इसको ढांप कर रख दूंगी दम पर दो से तीन मिनट के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें व्यूअर्स, चावलों को जो है दम आ चुका है अच्छे से और हमारे जो चावल हैं वो पककर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। ये देखें व्यूअर्स, हमारा जो पुलाव है वो पककर तैयार हो चुका है। अब मैं इसको हरी मिर्चों के साथ और हरी धनिया के साथ, हरी मिर्च और हरे धनिया के साथ हम इसको गार्निश करेंगे। और इसके साथ ही आज की हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। कल इंशाल्लाह एक बार फिर नई रेसिपीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। मगर जाने से पहले आपने क्या करना है, हमेशा की तरह मेरी वीडियोस को लाइक करना है, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना है और जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज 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 हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें। तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, अल्लाह हाफिज।